Hi everyone, welcome back to Seema's magic kitchen. तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ solar system theme cake की डिज़ाइन। डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा प्यारा है और सबसे सिंपल डिज़ाइन आपके साथ में मैंने शेयर किया है। इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। और ये केक बनाएंगे हम 2 केजी में और 2 लेयर केक रहेगा। तो सबसे पहले आपने यहाँ पर दो स्पॉन्ज को देखा, तो सबसे पहली स्पॉन्ज मैंने 1 केजी की बेक की। उसके बाद मैंने सेम मोल्ड में हाफ के जी का बैटर डाल के उसको बेक किया, यानी कि नीचे का, नीचे की जो हमारी लेयर है वो हमारी वन एंड हाफ के जी की रहेगी। तो वन एंड हाफ के जी के लिए आपको कितना प्रीमिक्स लगेगा, तो 1 के जी के लिए मैं 300 ग्राम प्रीमिक्स लेती हूँ एंड हाफ के जी के लिए यहाँ पर मैंने 150 ग्राम प्रीमिक्स लिया है, यानी कि टोटल हमारा 450 ग्राम प्रीमिक्स लगेगा 1.5 किलो केक के लिए। उसके बाद यहाँ पर मैंने आधा किलो का केक और बेक किया था, जिसमें मैंने 2 टेबलस्पून एक्स्ट्रा डाला था, जिससे हमारी 4 लेयर आसानी से कट जाएंगी। इसके आगे वाले पार्ट में है। तो उसके बाद यहाँ पे अगर आपको chocolate truffle की रेसिपी नहीं आती है तो आपको उसकी सेपरेट वीडियो की लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। डायरेक्ट अगर लिंक के ऊपर क्लिक करोगे तो वहाँ से रेसिपी ओपन हो जाएगी, तो वहाँ पे आप जाके देख सकते हो। बहुत सारी ऐसी वीडियोस हैं जिसमें मैंने chocolate truffle बना के बताया है प्रॉपर कैसे बनाना है आप सभी को। ये वीडियो थोड़ी सी ज़्यादा लेंदी थी तो इसलिए इसमें मैंने ऐड नहीं किया है। अगर आपको सेपरेट वीडियो नहीं मिलती है, अगर आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हो। उसके बाद आप सभी के लिए मैं सेपरेट ट्रफल की वीडियो अपलोड कर दूंगी। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो हमारा जो लेयरिंग है कंप्लीट अच्छे से हो गई है और अच्छे से मैंने उस पर लिक्विड करके मैंने इसमें ट्रफल डाला और चारों तरफ से अच्छे से कोट कर दिया और अच्छे से क्लीन करके मैंने फ्रिज में रख दिया है 2 घंटे के लिए सेट होने के लिए। अगर जब तक वो सेट नहीं होगा तब तक आप दूसरी वाली केक को उसके ऊपर नहीं रख सकते हो, नहीं तो वो स्लिप हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ के जी का केक, मैंने केक की स्पॉन्ज को मैंने बेक कर लिया है और हाफ़ के जी की स्पॉन्ज को बेक करने के लिए यहाँ पे मैंने 150 ग्राम प्रीमिक्स लिया था। उसके बाद मैंने यहाँ पर ट्रफल लगाया। ट्रफल लगाने के बाद यहाँ पर मैंने शुगर सिरप से मैंने स्पॉन्ज को सोक किया। शुगर सिरप अगर बनाना नहीं आता है, बहुत सिंपल है। शुगर सिरप बनाने के लिए आपको 1/4 कप पानी लेना है। उसके बाद आपको एंड 1 टेबल स्पून आपको शुगर पाउडर लेना है। अच्छे से मिक्स कर लेना है। पानी आपका रूम टेम्परेचर आपको लेना है, उसमें आपको गर्म करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, पानी में शुगर अच्छे से डिज़ोल्व हो जाएगी, उसके बाद ही आपको शुगर वाटर को यूज़ करना है अपनी केक की सोकिंग के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने हाफ के जी का स्पॉन्ज को रेडी किया था 150 ग्राम प्रीमिक्स से, और उसमें मैंने थोड़ा सा 1 एंड 2 टेबल स्पून मैंने एक्स्ट्रा डाला था, जिससे हमारी 4 लेयर आसानी से कट के रेडी हो जाएंगी, जिससे हमारी केक थोड़ी सी हाइटेड लगी, क्योंकि हमारा डाउन लेयर की जो केक है ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाइट है उसकी, और उसके बाद टॉप की थोड़ी सी कम हाइट रहेगी तो वो दिखने में थोड़ी अच्छी नहीं लगेगी। तो इसलिए मैंने यहाँ पर 2 टेबल स्पून एक्स्ट्रा डाल दिया, जिससे एक लेयर एक्स्ट्रा कट जाएगी। अगर थोड़ा सा भी ऊपर नीचे अगर केक होता है, एक्स्ट्रा होता है 200-250 ग्राम, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये मेरा कस्टमर बहुत ही पुराना कस्टमर है, तो इसलिए मैंने इनके लिए इतना कर दिया और उनसे एक्स्ट्रा चार्जेस भी नहीं लिए थे, क्योंकि मेरे बहुत ज़्यादा पुराने कस्टमर्स होते हैं तो थोड़ा सा इतना तो चलता ही है। और वैसे भी होम बेकर्स के साथ में ऐसा हमेशा ही होता है। ऑर्डर करता है कस्टमर हमेशा 500 ग्राम केक, मिलता उसको साढ़े सात सौ ग्राम है, क्योंकि हमारी तरफ से 200-250 ग्राम एक्स्ट्रा जाता ही जाता है कैसे भी करके, क्योंकि हम मेज़र नहीं करते, हम दिल से केक बनाते हैं और कहीं भी भी कमी नहीं रखते हैं। और थोड़ा सा भी ज़्यादा अगर चाहता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारे कस्टमर अच्छे से रेगुलर कस्टमर हो जाते हैं। और केक का टेस्ट बढ़ाने के लिए थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा अगर जाता भी है तो आप थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा दे सकते हो, इतना चार्जेस करने की ज़रूरत नहीं है। कस्टमर ने आपको 500 ग्राम मांगा तो आपको 500 ग्राम अगर दे रहे हो तो उसमें अगर आप थोड़ी सी कम क्रीम लगाओगे तो वो ब्रेड ब्रेड नज़र आएगी, या फिर आप थोड़ी सी कम चॉकलेट लगाओगे तो वो बिल्कुल चॉकलेट वाला केक नहीं लगेगा। तो इसलिए आप थोड़ा सा ना सोच के कस्टमर को बनाना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे मैंने कस्टमर अच्छी खासी इसलिए बना रखे हैं क्योंकि मैं थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा दे देती हूँ और मैं यहाँ पे मेजर करके भी हमेशा केक को देखती हूँ कितना एक्स्ट्रा गया है। केक रेडी होने के बाद, आइसिंग होने के बाद विदाउट फॉन्डेंट मैं केक को मेजर करती हूँ तो हमेशा ज़्यादा ही आता है। पता इसलिए होना चाहिए क्योंकि जब भी अगर आप कस्टमर आपको ऑर्डर करे केक तो आप उसे बता सके कि मैम हमारे केक में थोड़ा केक एक्स्ट्रा जाता ही जाता है, तो इसलिए इतना चार्जेस है उतना चार्जेस है। आप ये बोल भी सकते हो लास्ट में कि अगर आप कम, कोई कोई कस्टमर होता है कि थोड़ा सा डिस्काउंट माँगता है तो इस तरीके से आप उनको थोड़ा सा कन्विंस कर सकते हो कि मैम अगर आप 500 ग्राम मांगते हो तो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा हमारी तरफ से जाता ही जाता है, तो उसमें आपको कम कराने की क्या ज़रूरत है। तो आप थोड़ा सा अपना ट्रिक अपना के आप बोल भी सकते हो कस्टमर को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरी दोनों केक अच्छे से रेडी हो गई है। और यहाँ पे मैंने पाइपिंग बैग से ही क्रीम को चारों तरफ लगाया था, जिससे हमारी केक की साइड बॉल बहुत ही अच्छे से स्मूथ हो गई है, टॉप से भी अच्छे से स्मूथ हो गई है, जैसे मैंने वीडियो में आपको बताया है। बस आपको उसी तरीके से अपनी केक को यहाँ पे असेंबल करना है और एक के ऊपर केक कैसे रखना है आप यहाँ पे देख सकते हो। बट यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी, पीछे से थोड़ा सा मेरा केक बोर्ड लग गया तो पीछे से हट गया था, तो मैंने वहाँ पर थोड़ी सी एक्स्ट्रा क्रीम को फिल करके दोबारा एक बार मैंने स्क्रैपर घुमा दिया था, जिससे मेरी केक अच्छे से स्मूथ हो गई थी। और अगर आपके साथ में ऐसा कभी होता है तो आप इस तरीके से कर सकते हो। मैंने एक्चुअली रिकॉर्डिंग नहीं कर पाई, बाद में मैंने ध्यान दिया कि रिकॉर्डिंग बंद थी उस टाइम पे, तो कोई बात नहीं। आप मेरी ऐसी बहुत सारी केक की वीडियोस हैं उसमें ऐसा दिखाया हुआ है मैंने। तो यहाँ पे मैं बनाने वाली हूँ सारे प्लानेट्स, तो किस तरीके से बना रही हूँ यहाँ पे आप देख सकते हो। बहुत सारे कलरफुल मेरे पास फॉन्डेंट हैं। कलरफुल फॉन्डेंट को मैंने किस तरीके से यहाँ पे आप बना रही हूँ यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक सर्कल रिंग लिया है जो मेरे पास जो भी अवेलेबल थी, जैसे आप किसी बॉटल बॉटल का ढक्कन भी ले सकते हो या फिर आप किसी बॉटल का ढक्कन नहीं है तो अगर आपके पास रिंग है तो रिंग का यूज़ कर सकते हो, कटर है कटर का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मेरे पास एक बॉटल का ढक्कन तो नहीं था, एक रिंग का कुछ अलग ही एक कटर था तो मैंने सेम साइज़ के मुझे बनाने थे, बहुत ज़्यादा बड़े नहीं बनाने थे, केक के अकॉर्डिंग ही हमें सर्कल कट करने थे तो मैंने उसका यूज़ किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने सारे प्लैनेट्स को किस तरीके से बना के रेडी किया है और यहाँ पे मैंने किसी किसी में डबल शेड करके दिया है, यहाँ पे मैंने ब्लैक एंड वाइट का शेड दिया है, पिंक के साथ में रेड का शेड दिया है। जैसे हमारे प्लैनेट्स होते हैं उस तरीके से यहाँ पे मैं टू डी प्लैनेट्स बना रही हूँ, थ्री डी प्लैनेट्स नहीं है ये वाले, क्योंकि कस्टमर ने जैसी पिक भेजी थी मुझे, मैंने एज it is cake उनको बना के दिया और केक बहुत ज़्यादा उन्हें पसंद भी आया था और उसके मुझे फीडबैक भी बहुत ज़्यादा अच्छे थे। तो यहाँ पे मेरी एक व्यूअर का भी मुझे कमेंट आया था कि सोलर सिस्टम प्लानेट का कोई भी अगर केक अपलोड है आपकी चैनल पर तो प्लीज़ मुझे उसकी लिंक शेयर कर दीजिए। तो ये केक की जो वीडियो है स्पेशल मैं उनके लिए आज की आज ही शेयर करी, क्योंकि उनको नेक्स्ट डे उनको केक का ऑर्डर कंप्लीट करके देना था, इसलिए उनके लिए बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है मैंने ये। तो यहाँ पे हमारे प्लानेट्स बन के रेडी हो गए हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं बना रही हूँ हमारी रॉकेट। तो यहाँ पे आपको रॉकेट कैसे बनानी है यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पे मैं थ्री डी रॉकेट बना के रेडी करूँगी। इसका जो डिज़ाइन है ना सबसे सिंपल और बहुत ही ज़्यादा प्रिटी बन के रेडी हुआ था। यहाँ पे आप देख सकते हो अभी तो ये लिपस्टिक का शेप जैसा दिख रहा है। अंदर मैंने फिल किया है इसके हमारा पिंक कलर का, तो क्योंकि हमारा टॉप पे भी पिंक है तो मैंने अंदर भी पिंक कलर का ही फिल किया रोल करके अच्छे से। और उसके बाद यहाँ पे मैंने एक डोरी बनाई और साइड में टॉप पे मैंने लगा दिया इस तरीके से। बीच में भी मैं यहाँ पे एक रिबन कट करके पट्टी बना के मैं यहाँ पे स्टिक कर दूँगी पानी की हेल्प से। पानी की हेल्प से करने के बाद आप यहाँ देख सकते हो जैसे हमारी रॉकेट होती है ना, बस वैसे ही मैंने इसको बना के रेडी कर लिया है और बहुत ही प्रिटी सी एकदम क्यूट सी रॉकेट बन के रेडी हुई थी। जब ये पूरी कंप्लीट हो जाएगी बन के तब आप देखिएगा बहुत ज़्यादा पसंद आएगी आप सभी को। जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है बस आपको उसी तरीके से ही आपको अपनी रॉकेट को रेडी कर लेना है। जितना भी सारा fondant का डेकोरेशन है आप सभी को इस तरीके से ही रेडी कर लेना है। अगर आपकी केक आपको कल डिलीवर करना है तो एक दिन पहले भी आप अपनी केक के डेकोरेशन को रेडी करके रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एयर टाइट कंटेनर में कुछ भी नहीं होगा। और जिसे आपको नेक्स्ट डे अगर हैवी केक देना है, बड़ा केक देना है, 2 tier cake देना है, तो आपको सिर्फ अपने जितने भी आपके डिज़ाइन है बस आपको अपने केक के ऊपर लगाना है, जिससे आपका टाइम भी बर्बाद नहीं होगा। ये भी एक टिप्स है आप सभी के लिए। या फिर 2 दिन पहले आप बना के रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। हम भी ऐसा ही करते हैं जिससे हमें बहुत हेल्प मिल जाती है। अगर मेरे पास 2 ऑर्डर भी होते हैं तो 2 ऑर्डर को भी मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। अगर 3 ऑर्डर भी होते हैं सिंपल केक के तो मैं उसको भी कंप्लीट कर लेती हूँ। 1 से 2 दिन पहले मैं डिज़ाइन कंप्लीट करके रख देती हूँ। अब हम बनाने वाले हैं एस्ट्रोनॉट। एस्ट्रोनॉट भी मैं इस तरीके से आपको बताने वाली हूँ कि आपको इसमें कोई भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होगी और बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से आपको आपका एस्ट्रोनॉट बन के मिल भी जाएगा। जैसे आप यहाँ देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे रोल किया और यहाँ पे मैंने लंबा लंबा करके अच्छे से अपने फॉन्डेंट को बीच में से कट किया, पैर का एक शेप दे दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक सर्कल बनाया, उसके ऊपर मैंने ब्लैक कलर का सर्कल लगा के और थोड़ा बहुत तो वाइट कलर का फॉन्डेंट लगा दिया है। आप चाहे तो कलर से भी, वाइट कलर के कलर से भी यहाँ पर डॉट डॉट कर सकते हो। मैंने यहाँ पे फॉन्डेंट ही लगा दिया है जिससे हमारा केक का लुक अच्छा आएगा। तो यहाँ पे मैंने वाइट कलर का फॉन्डेंट लिया, उसको अच्छे से मैंने एक धागे की तरह मैंने उसको बना लिया और अच्छे से इसको ब्लैक कलर के सर्कल के ऊपर लगा लिया। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पे मैं हैंड बना लूँगी। तो हैंड बनाने के लिए यहाँ पे मैंने किस टूल का यूज़ किया है आप यह देख सकते हो। उनके मैंने ईयर भी बना दिए हैं। और उसके बाद एस्ट्रोनॉट को और भी अट्रैक्टिव बनाने के लिए यहाँ पर मैंने यूज़ किया है एडिबल food पेन कलर का यूज़ किया है। तो यहाँ पर मैंने उनकी बेल्ट के हिसाब से वहाँ पर मैंने रेड कलर का लाइनिंग कर दी है। पैरों के ऊपर मैंने ब्लू कलर की लाइनिंग की है, हैंड पे भी किया है, जिससे हमारे एस्ट्रोनॉट और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा और बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी लगेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ब्लैक कलर का भी यूज़ किया है नीचे की तरफ। तो यहाँ पे हमारा प्यारा सा एस्ट्रोनॉट बन के रेडी हो गया है, एकदम दो से पाँच मिनट में बन के रेडी हो गया, बहुत ही सिंपल सा। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे मेरे पास जो सन है इसकी वीडियो मैं बना नहीं पाई थी क्योंकि वहाँ पे मेरे मोबाइल की स्टोरेज बिल्कुल ख़त्म हो गई थी और रिकॉर्डिंग ऑन थी, मुझे पता ही नहीं चला था। बाद में मैंने देखा स्टिक करने के बाद कि उसमें स्टोरेज नहीं है, वो रिकॉर्डिंग नहीं हो पाई थी। और बहुत ही सिंपल है इस तरीके का जो सन है, मैंने पहले भी आई थिंक मेरी वीडियोस में बनाया, आप यहाँ के देख सकते हो, किसी एक वीडियो में मिल जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर ये वाला जो हमारा रॉकेट है वो भी बहुत सिंपल है, ओवल शेप में कट करके मैंने नीचे की तरफ कट किया है और उसके बाद रेड कलर के फॉन्डेंट को नीचे की तरफ लगा दिया है मैंने, जैसे रॉकेट का जो शेप होता है। और टॉप पर एक बिंदी लगा दी है रेड कलर की और मिडल में मैंने ब्लू कलर का एक गोल सर्कल लगा दिया है और उसके बाद मैंने पेन कलर का यूज़ किया है, उससे मैंने सर्कल बना दिया आउटलाइनर। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो हमारी रॉकेट भी इस तरीके से बन के रेडी हो गई है। तो यहाँ पे मैंने नीचे टूथपिक लगाया दोनों रॉकेट को और यहाँ पे मैंने एक फ्लैग भी बना दिया है और ऊपर से यहाँ पे मैंने एस्ट्रोनॉट को नीचे टूथपिक लगा के अच्छे से स्टेबल कर दिया है और अच्छे से इसको थ्री बना के स्टिक कर दिया है। तो यहाँ पे मेरे पास स्टार्स हैं, स्टार्स को मैंने कैसे बनाया है, एक स्टार को कटर की हेल्प से मैंने स्टार्स बना के इसमें लगा दिए हैं। तो अच्छे से मेरे बहुत सारी वीडियोस में आपने देखा होगा, ये जल्दबाजी वाला केक था, शॉर्ट नोटिस पे केक था, तो मैंने यहाँ पे बाकी की जो मेन चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, जिससे आपको केक बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। ये छोटी छोटी चीज़ें से आप खुद ही से बना सकते हो, इनके कटर्स आते हैं। और उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पे आपने एक बॉटल देखी, उसमें है हमारा गोल्डन कलर। तो ये लिक्विड कलर आता है, इसको सिर्फ आपको यूज़ कैसे करना है, आपको शेक करना है ब्रश की हेल्प से, जहाँ पे भी आप लगाना चाहते हो वहाँ पे आप लगा सकते हो। केक का हमारा फाइनल लुक ये है। आज की केक का डिज़ाइन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, कहाँ कहाँ से देख रहे हो ये भी आप मुझे बताइएगा। और आज की टिप्स एंड ट्रिक आपको कैसी लगी ये भी मुझे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thank you for watching.